hello नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Kisan Dairy Farm में। दोस्तों इस video में हम बात करेंगे कि pashupalan loan kaise लें 2024। एक भैंस पर 80,000 और एक गाय पर 60,000 के हिसाब से आप कितने तक का लोन बिना गारंटी ले सकते हैं, लोन लेने का पूरा प्रोसेस क्या है, कैसे आवेदन आप कर सकते हैं, कितनी सब्सिडी मिलेगी और आप सब्सिडी किस प्रकार से ले सकते हैं, क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे, इसमें पूरी जानकारी इस video में देंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो किसान भाइयों दोस्तों, हम बता दें आपको कि जो ग्रामीण क्षेत्र होते हैं वहाँ पे खेती के साथ साथ में जो किसान भाई हैं वो गाय भैंस का पालन करते हैं और दूध बेचते हैं। इससे उनका मतलब एक्स्ट्रा आमदनी का मतलब जरिया, कमाई का जरिया है एक्स्ट्रा। और जैसे पर घर में ये मान के चलो आप एक दूध वाला पशु तो ज़रूर मिलेगा और किसी के पास 2, 3, 4 भी मिलेंगे। और काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जो मतलब बढ़ाना चाहते हैं, पशु खरीद नहीं पाते हैं, तो आप ये लोन लेके अपने पशुओं पे, जैसे आपके पास 3, 4, 5 या 1 2 पशु हैं तो उन पे लोन ले सकते हैं। ये गाय है तो गाय पे भी ले सकते हैं और भैंस है तो भैंस पे भी ले सकते हैं और अपना मतलब अलग से और पशु खरीद के आप अपना दूध का व्यवसाय बढ़ा सकते हैं। तो इसमें हम बात करें कि कौन-कौन से बैंक से आप ले सकते हैं जो आपके नज़दीकी हो सकते हैं। ग्रामीण क्षेत्र में अगर पीएनबी बैंक की बात करें तो ग्रामीण क्षेत्र में मिल जाएगा, हर गांव के 2, 3, 4 किलोमीटर के आसपास के एरिया में। और एसबीआई बैंक की बात करें तो एसबीआई बैंक भी ग्रामीण क्षेत्र में मिल जाएगा। और छोटे बड़े जो कस्बे होते हैं ग्रामीण क्षेत्रों के पास में, वहाँ पे प्राइवेट बैंक की बात करें तो एचडीएफसी हो गया और अन्य बैंक भी हैं काफ़ी, जैसे कोटक महिंद्रा हो गया, इनसे भी आप पशुपालन के लिए लोन ले सकते हैं। ये बैंक भी पशुपालन के लिए लोन देते हैं। तो इसके लिए हम बात करें कि गाय भैंस का जो लोन होता है उसके लिए जो ज़रूरी दस्तावेज होते हैं वो क्या होते हैं। तो इसमें सबसे पहले जो पशुपालक होता है उसका आधार कार्ड चाहिए होगा, दूसरे नंबर पे पशुपालक का पैन कार्ड चाहिए होगा, तीसरे नंबर पे पशुपालक होता है जो उसकी बैंक की पासबुक की फ़ोटोकॉपी चाहिए होगी, पशुपालक का मोबाइल नंबर चाहिए होगा और पशु का हेल्थ सर्टिफिकेट चाहिए होगा। आगे बात करें कि पशुओं के केंद्र में जो मतलब पशु केंद्र होता है वहाँ पर डॉक्टर से मिलकर पशु का हेल्थ सर्टिफिकेट आप बनवा सकते हैं। पशु पहले आपके पास होने चाहिए। इसमें 2 पशु खरीदना चाहते हैं या 4 खरीदना चाहते हैं तो आप पहले वाले पशुओं पे ले सकते हैं और ख़रीदने के लिए इसका अलग से प्रोसेस होता है, वो हमने video डाल रखा है, वो भी देख सकते हैं अगर आपके पास पशु है नहीं तो। आगे बात करें पशु पहले ख़रीदने हैं, उसके बाद में जब आप वहाँ पर निजी पशु केंद्र में वहाँ पर हेल्थ सर्टिफिकेट बनवाना है सभी पशुओं का, उसके बाद में उसी के साथ एक फॉर्म और देगा जिसमें पशु चिकित्सक प्रमाण पत्र उसी टाइम पर बनाकर देता है और वहीं पर पशु का इंश्योरेंस नंबर भी वहाँ पर मिल जाएगा, इसलिए इंश्योरेंस करवाना पड़ता है। इंश्योरेंस की बात करें तो अभी काफ़ी स्टेट में गवर्नमेंट के इंश्योरेंस चल रहे हैं पशु केंद्र में और काफ़ी में भी गवर्नमेंट ने बंद कर रखे हैं। तो अलग-अलग स्टेट की अलग-अलग योजनाएं होती हैं। पहले तकरीबन पूरे इंडिया में पशु जो इंश्योरेंस होता था वो गवर्नमेंट की तरफ से किया जाता, 100, 200, 300, 400, 500 रुपये तक हो जाता था। तो अभी बात कर लेते हैं कि एक गाय और एक भैंस पर कितना लोन आप ले सकते हैं। तो यह सभी डॉक्यूमेंट्स लेकर सबसे पहले आपको मतलब जाना होता है, ये बैंक जाना होता है। इसके लिए आप एक भैंस पर अस्सी हज़ार रुपये का लोन ले सकते हो और एक गाय पे साठ हज़ार का लोन ले सकते हैं। अगर आपके पास दो भैंस हैं उसमें लोन लेना चाहते हैं तो एक लाख साठ हज़ार तक का लोन ले सकते हो और तीन का लेना चाहते हैं तो दो लाख चालीस हज़ार रुपये का आपको लोन मिलेगा। जैसे जैसे पशु बढ़ते हैं आपको उतना लोन मिलेगा। इसी प्रकार से एक गाय पे साठ हज़ार का, दो गाय पे एक लाख बीस हज़ार का लोन ले सकते हैं और तीन गाय पे एक लाख अस्सी हज़ार का ले सकते हैं। वहीं अगर आपके पास पाँच गाय उन पे लेते हैं तो चार लाख रुपए तक का लोन आप बिना गारंटी के ले सकते हैं। इसमें सरकार की तरफ से आपको 25 से 20 परसेंट, पच्चीस परसेंट और 35 परसेंट तक सब्सिडी जाती है अलग अलग स्कीम के तहत। और काफ़ी स्टेट्स में ऐसा होता है चालीस से पचास परसेंट भी सब्सिडी जैसे गाय पालन पे मिल रही है उसी प्रकार से मिल जाती है, सब्सिडी मिल जाती है इसमें। और ये डॉक्यूमेंट्स जो चार पांच बैंक हमने बताए हैं, बैंक में डॉक्यूमेंट लेकर जाइए, उसके बाद वहाँ एक एप्लीकेशन फॉर्म देंगे, वो फॉर्म भरना है और वहीं पर डॉक्यूमेंट्स के साथ उसको जमा करवा देना। जमा करने के बाद दो तीन दिन अप्रूवल आने में लगता है एप्लीकेशन का, और जिस बैंक में पासबुक दी है उस बैंक के अकाउंट में जितना लोन अप्लाई किया जाता है उतना अमाउंट डाल दिया जाता है। उसके बाद पैसा निकाल कर पशु खरीदना चाहते हैं तो पशु खरीद सकते हैं, शेड बना सकते हैं, या फिर पशु का उधार चुकाना चाहते हैं तो वो चुका सकते हैं। इसमें मंथली किस किस्त आएगी, आपकी ईएमआई होगी मंथली की, वो आप भर सकते हैं उस प्रकार से। ये लोन आप तीन साल से लेके पाँच साल तक से ले सकते हैं अपने हिसाब से, वो ये लोन मतलब ले सकते हैं आप इस हिसाब से। आगे इसमें प्रोसेस होता है, पशु आपके पास होने चाहिए तभी आपको लोन मिलेगा। ये नहीं है कि आप बैंक में चले गए, क्योंकि वेरिफिकेशन होता है उसमें पशु भी देखते हैं, पशु का पूरा मतलब वेरिफिकेशन करते हैं, शेड वगैरह देखते हैं, तो पूरा प्रोसेस होता है पशु का रख रखाव किस प्रकार का आपका, कैसे आप ईएमआई चुकता करेंगे, दूध वाले पशु हैं या नहीं। तो इसमें सब्सिडी की बात करें तो सब्सिडी आपकी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट होती है वो सिक्स मंथ के बाद आती है और दूसरी होती है वो एक साल के बाद में आती है। अगर आप समय पे ईएमआई पे करते हैं तो, अगर आप समय पे ईएमआई नहीं भरते हैं तो आपका जो सब्सिडी होता है वो आपको बिल्कुल नहीं मिलेगा। तो इसलिए आप अगर पशुपालन के लिए गाय भैंस पर लोन ले रहे हैं, एक गाय पे ले या एक भैंस पे ले या दो पशुओं पे ले या तीन पे ले, तो ईएमआई का ध्यान रहे, ईएमआई आपको टाइम से पे करनी है और अकाउंट में मेंशन रखनी है आपकी पेमेंट, और अकाउंट से आपकी हर महीने ईएमआई कटती रहेगी। तो ये इस प्रकार का प्रोसेस है आपका लोन लेने का, पर भैंस का और पर गाय का। तो आप एक एक पशु पे भी लोन गवर्नमेंट से ले सकते हैं। तो ये जानकारी थी गाय भैंस का लोन कैसे ले सकते हैं उसके लिए, और सब्सिडी के बारे में बता दिया, आवेदन के बारे में आपको बता दिया है। अधिक जानकारी के लिए आप नियर बाई बैंक में संपर्क कर सकते हैं। video अच्छा लगा हो तो video को शेयर करें दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।